हालो आप सभी का स्वागत है इगल आई अस्टडी जोन में तो साथियों चाहे वो रेगुलर लाइप में हो या प्रोफेशनल जीवन में हो हम एक दीन जो है हॉलिडे लेने का प्रयास करते हैं हाला कि वो हॉलिडे भी हॉलिडे नहीं रहता है हमें कुछ ना कुछ काम करना ह होता है और वो भी हमारे जीवन के कुपलब्दियों के तौर पर जुड़ जाता है तो क्या आप सोच सकते हैं कि भारत में पंचवर्शी योजनाओं के निर्मान के दौरान प्लान हॉलिडे भी अपनाया गया था 1966 से लेकर 1969 तक भारत सरकार के दौरा योजनाओं कास या प्लान हॉलिडे घोशित किया गया था और ये भी हमारे लिए हॉलिडे नहीं था इस दौरान जो उपलब्दिया हमें प्राप्त हुई वो बिकसत भारत बनाने में हमें काफी कारगर सिद्ध हुए तो आज हमारे चरचा का विशय है भारत में अपनाया गया प्लान हॉलिडे जो की 1966 से लेकर 69 तक अपनाए गये। इनकी उपलब्दियों पर हम चर्चा करेंगे और उन कारणों पर समिक्छा करेंगे जिसके कारण हमने प्लान हॉलिडे को अपनाया था तो चलिए प्रारम करते हैं, सबसे पहले भारत में पंचवर्सी योजनाओं की सुरुवाद 1951 को किये गये थे और 1966 तक तीन पंचवर्सी योजनाओं संचालित हो चुगी थी आज हम उन पंचवर्सी योजनाओं के लक्ष और उपलब्धियों के आधार पर ये जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे योजना अफगास को अपनाया गया था, तो चलिए प्रारम करते हैं 1951 से लेकर 56 तक प्रतम पंचवर्सी योजना अपनाया गया जिसमें लक्ष तो 2.1 परसें पर उपलब्धी बढ़ चड़कर 3.6 परसें तक प्राप्त हो गया वहीं दूसरे पंचवर्सी योजना का जो लक्ष ता वो 4.5 था, उपलब्धी जो है वो 4.1 तो कमो बेस दूसरी पंचवर्शी योजना भी क्या थी? सफल मानी जाती है लेकिन तीसरी पंचवर्सी योजनाओं के अगर बात करें 1961 से 66 तक तीसरी पंचवर्सी योजनाओं को अपनाए गया था जिसमें लक्ष रखा गया था 5.6 पर उपलब्धी हुआ आधा 2.8 आखिर किया कारण था कि लक्ष का आधा ही हमें उपलब्धी तभी हमें योजना अवकास भी समझ में आएगा तो चलिए प्रारम करते हैं सबसे पहले जैसे ही 1961 को तीसरी पंचवर्सी योजना सुरू हुई हमारे साथ 1962 में क्या हो गया भारत और चाइना में युद्ध हो गया और इसका गहरा प्रबाब जो है भारत के प्रथान मंत्र पंडी जुहला नहरू पर पढ़ा और कहा जाता है कि 1964 में उनके मृत्यू भी हो गई इसके अलाबा इसके अलाबा लाल बहादूर सास्त्री जी जो कि अगले पथान मंत्री बने उनके मृत्यू जो है 1966 को हो चुका था इसके साथ 1965 में भारत और पाकिस्तान के मद्ध भी य काल पढ़ा और इसका परिनाम ये था कि हमारे जो खाज्यानों का बफर स्टॉक था वो हिल गया और बफर स्टॉक में कमी आने लगे तो ये वो कारण थे जिनोंने भारत की स्थिती को हिला करके रग दिया था 1961 से लेकर 66 तक अब आगे इसका प्रभाव जो है इंटरनेशन हो गया इन सब को कंच्रोल करने के लिए 1966 में भारत सरकार के द्वारा रुपईये का अब मुल्यन भी कर दिया गया हालकि इसके पीछे अवधारना ये थी कि निर्यात में ब्रिद्धी होगा लेकिन रुपईये के अब मुल्यन का प्रभाव भी जो है भारत के तो ये वो कारण थे जिसके कारण क्या हो गया ना हमारे तीसरी पंचवर्सी योजने असफल हो गई हमारे पास फंड की कमी होई और इसी कारण से 1966 से लेकर 69 तक प्लान हॉलिडे घोसित किया गया चुकि फंड की कमी थी तो योजनाओं का इंप्लिमेंट करना असंभव था और इस दोरान जो है तीन वार्सी प्लान अपनाए गए 1966 से 67, 67 से 68 और 68 से 69 अब हम बात करेंगे कि इन तीन योजनाओं के दोरान या प्लान होलिडे के दोरान कौन-कौन सी उपलब दिया हमें प्राफ्ट हुई सबसे पहले जिस बफर स्टॉक या खाजदान के ऊपर खाजदान की कमी आई थी उसमें सुधार हुआ चुकि 1963 के बाद भारत में जो है ग्रीन रेवलूशन प्रारम हो गया पंजाब में जो है गेहूं के उतपादन या खाजदानों के उतपादन चरम सीमा पर पहुँच गये और इसके सासाथ हाई यल्डिंग भराइटी सीड का भी प्रयोग 1966 में सुरू किया गया जिसके कारण हमें एक खाजदान में आत्मनिवरता प्राप्त हो चुकी थी तो हम भारत अर्थात हम जो है अब खाजदानी की दृष्टी कोन से सुरक्षी थे इसके अलावा डिफें में Electronic Corporation of India Limited का निर्मान हो गया और 1968 में National Textile Corporation का निर्मान हुआ था तो इन सभी उपलब्दियों के साथ हमने जोजनाए अवकास को पार किया साथ में हमारे हमारे अर्थ बेविस्ता में थोड़ी बहुत तेजी भी देखने को मिली तो ये थी जोजनाए अवकास के वो सब कार जिसके कारण योजनावकास को अपनाया गया था और इसके साथ-साथ इस दोरान हमने कुछ उपलब्दियों की भी अपने साथ जोड़ा जिसके कारण हमारी चौथी पंचवर्षी योजनाए पुना प्रारम की गई तो ऐसे ही मैं तुन सूचनाओं के लिए हमारे साथ जो जोन में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद